हम तुम्हें ये वरदान देते हैं, तुम लगातार छह महीने तक सोते रहोगे, फिर एक बार जागोगे, भोजन करोगे, उसके पश्चात फिर से अगले छह महीने तक सोने चले जाओगे।
मैं चाहता हूं Kumbhakarna मेरे विवाह में रहें।
विभीषण, मेरी भी यही इच्छा है, परंतु उसे जगाए कौन?
कई सैनिक Kumbhakarna को जगाने के लिए हाथियों पर सवार होकर आ गए।
मेरी इच्छा है कि तुम श्री राम की शरण में चले आओ।
रावण ने इतने वर्षों तक मेरी देखभाल की है। मैं उसका दास हूं तथा मुझे उसके मार्ग पसंद नहीं, परंतु उसके लिए लड़ूंगा। मैं उसके लिए प्राण त्याग दूंगा। प्रिय भ्राता, आप ही मेरे माता पिता और पालक हैं। लोग मेरी जिस काया तथा शक्ति से भयभीत होते हैं, वो आप ही की देन है।
रावण अवाक होकर उसे देखने लगा।
भ्राता, मुझे आपका मार्ग अनुचित लगता है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपके ये दुष्कर्म किसी दिन आपके लिए घोर विपदा ले आएंगे, परंतु मैं युद्ध के लिए तैयार हूं, चाहे मैं जीतूं या मारा जाऊं। विनती है कि यदि मैं मारा गया तो आप सदा के लिए अपने दुष्कर्मों को त्याग देंगे।
रावण ने अपने भाई Kumbhakarna को गले से लगा लिया।
भले ही मैं युद्ध में मारा जाऊं, मुझे कोई चिंता नहीं, क्योंकि मुझे अपने जीवन का सबसे बड़ा वरदान तुम्हारे रूप में प्राप्त हो चुका है।
Kumbhakarna युद्ध भूमि की ओर अग्रसर हुआ। उसके एक एक डग से मिट्टी के बादल ढह रहे थे तथा वानर सेना चकित हो रही थी। उनके समक्ष विशालकाय दानव Kumbhakarna खड़ा था। Kumbhakarna हाथियों को पकड़ लेता तथा उन्हें उठाकर पटक देता, मानो वे कोई खिलौने हों। Kumbhakarna को देखकर हाथी और घोड़े भय के मारे भागने लगे।
भगवान श्री राम वहां आए। अब Kumbhakarna प्रभु श्री राम के समक्ष था।
हे श्री राम, मुझे ज्ञात है कि आप सत्य धर्म की मूरत हैं। आप समस्त संसार में सबसे कुलीन व्यक्ति हैं।
Kumbhakarna, तुम्हें ब्रह्मा का आशीर्वाद प्राप्त है। तुम सत्य मार्ग पर चलते हो, तथापि तुम अधर्म के लिए युद्ध लड़ने कैसे आ गए?
हे राम, आप एक महान मानव हैं, परंतु मैं एक सामान्य व्यक्ति हूं। मुझे ज्ञात है मेरे भ्राता रावण ने दुष्ट मार्ग चुना है, परंतु मेरे पालन पोषण के लिए उनके प्रति आभार प्रकट करने का मेरे पास मात्र यही एक मार्ग है।
हे Kumbhakarna, तुम्हारे भ्रातृ प्रेम का मैं आदर करता हूं। तुम इस युद्ध को होने से रोक सकते हो। अपने भाई को उचित परामर्श दो, उन्हें संधि करने को कहो।
Kumbhakarna मुस्कुरा उठा।
तुम मुस्कुरा रहे हो।
हे श्री राम, आप एक सच्चे क्षत्रिय कुल में जन्मे हैं। आप महान इक्ष्वाकु संतति की महान संतान हैं। हमारे कुटुंब का हर कोई मृत्यु को प्राप्त हो गया। यदि अब हम संधान करेंगे तो यह संसार हमें कायर की उपाधि देगा। मुझे युद्ध लड़ने दीजिए।
श्री राम को Kumbhakarna के कथन में सच्चाई दिखी। युद्ध पूर्ववत चलता रहा। Kumbhakarna ने त्राहि त्राहि मचा दी। उसने जिस हाथ से तलवार पकड़ी थी, प्रभु श्री राम ने उस हाथ को ही काट दिया। Kumbhakarna पराजय नहीं स्वीकार करने वाला था। उसने अपने टूटे हुए दाहिने हाथ को अपने बाएं हाथ से उठाया। वो अपने कटे हुए हाथ को ही ढाल बनाकर वानर सेना के विरुद्ध युद्ध करने लगा। पूरी की पूरी वानर सेना को Kumbhakarna के बचे हुए हाथ से अधिक कटे हुए हाथ से भय लगने लगा। तभी श्री राम ने उसका बायां हाथ भी काट दिया। Kumbhakarna अब अपने दोनों पैरों से वानर सेना को कुचलने लगा। उसके पैरों तले दबकर कई सारे वानर चींटियों की भांति मसले गए। अब श्री राम ने एक तीर चलाकर उसका एक पैर भी काट दिया। Kumbhakarna ने अब भी पराजय नहीं स्वीकार की। उसने अपने बचे हुए एक पैर के सहारे ही वानर सेना पर आक्रमण कर दिया। वानर सेना का मनोबल टूटने लगा। श्री राम ने उसका दूसरा पैर भी काट दिया, जिससे Kumbhakarna धराशायी हो गया। इसके पश्चात भी Kumbhakarna ने पराजय नहीं स्वीकारी।
उसने अपने मुख को दोनों दिशाओं में घुमाया। वो बड़े बड़े पत्थरों को अपने दांतों से पकड़कर तथा अपनी जिह्वा का तीव्र प्रहार करते हुए वानर सेना पर आक्रमण करने लगा। अंततः श्री राम ने Kumbhakarna के वक्ष पर निशाना साधकर एक तीर चलाया। Kumbhakarna हतप्रभ रह गया तथा शनैः शनैः अपने नेत्र बंद करने लगा।
हे श्री राम, आपके हाथों मृत्यु को प्राप्त कर मैं प्रसन्न हुआ।
Kumbhakarna के नेत्र बंद हो गए। भाई की मृत्यु का समाचार सुनकर रावण को अत्यधिक आघात पहुंचा। अपने जीवन में प्रथम बार उसके नेत्रों से अश्रु बहने लगे। उसने अपने पुत्र इंद्रजीत के लिए भी इतना विलाप नहीं किया था। Kumbhakarna भले ही एक राक्षस था, परंतु वो मानवता की एक महान मूर्ति था। इसीलिए उसे ब्रह्मदेव का वरदान मिला था। वो सत्य मार्ग पर चलने वाला एक व्यक्ति था जिसने सीता को लंका में बंदी बनाने के रावण के कृत्य का विरोध किया था। पर जब उसे ज्ञात हुआ कि रावण पर उसकी बातों का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो उसने रावण के साथ रहकर युद्ध में लड़ने का निर्णय लिया। उसके समक्ष केवल दो मार्ग शेष थे, धर्मपरायण बनना अथवा अपने भाई का साथ निभाना। दूसरे मार्ग पर मृत्यु निश्चित थी, परंतु उसने अपने भाई के लिए प्राण देकर एक महान बलिदान दिया तथा एक महानायक बना।